नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg। 24 नवंबर शनिवार, बहुत ही अद्भुत संयोग, खास दिन। इस दिन की महिमा जितना भी की जाए वो कम है। दोस्तों, इस दिन तमाम तरह के टोटके आप कर सकते हैं। एक तो शनिवार, शनिवार के दिन अगर आप कोई भी टोटके करते हैं तो वो सफल होता है, और दूसरा आप टोटके करते हैं अगर किसी के तंत्र बाधा नज़र दोष को काटने के लिए, तो वो भी सफलतापूर्वक आपके जीवन से ख़त्म हो जाता है। तो हम बात करेंगे आज पीपल के पत्ते की। वैसे तो पीपल के पत्ते के बारे में जितना भी बोले वो कम ही है। बहुत ही अद्भुत, hanumanji को प्रिय। आपको तो पता ही है कि बजरंग बली को पीपल के पत्तों की माला अर्पित की जाती है। तो आपको शनिवार की सुबह करना क्या है, आप पीपल वृक्ष के पास जाएं, वहां पर जाके उनकी विधिवत पूजा अर्चना करें, क्योंकि कहते हैं शनिवार की सुबह पीपल के वृक्ष के नीचे माँ लक्ष्मी का वास होता है। तो आप जरूर जाइए, प्रणाम कीजिए। इसलिए लोग शनिवार को पीपल में जल डालने जाते हैं, आप भी डालिए। और वहाँ से पीपल के पत्ते गिरे हुए कुछ होंगे, आप चुन के ग्यारह पत्ते ले आइए। फ्रेश देख के लीजिएगा, हल्के से सूखे हुए या पीलेपन भी चलेंगे, पर ग्रीन देखिएगा। वैसे मार्केट में आपको खरीद कर भी मिल जाएगा, खुद से पत्ते मत तोड़िएगा। दोस्तों, उसके बाद आपको लेकर hanumanji के मंदिर में इन ग्यारह पीपल के पत्तों का आप माला बना लें, यानी कि इसमें आपको उनके पीपल के पत्ते के डंठल में मोली धागा बांध देना है और उसके बाद टोटल को मिला के एक माला बनाइए, hanumanji को पहना दें। ये पीपल का माला बहुत ही चमत्कारी है। आपकी जो भी मनोकामना है, आप पीपल की मनोकामना, पीपल के वहाँ जब पत्ते के आप माला बनाएंगे उससे मनोकामना बोलते जाइएगा, साथ में hanumanchalisha भी पढ़िएगा। उसके बाद hanumanji को पहना दीजिए। ये चमत्कारी टोटका आप चाहें तो हर शनिवार कर सकते हैं, वरना एक बार भी काम कर, कर लेने से काम चल जाएगा। और कल का दिन खास है, आप जरूर कीजिए। अगर आप सुबह के समय चूक जाते हैं तो शाम के समय अच्छे से फ्रेश हो जाइए और hanumanji के मंदिर जाके पीपल के पत्तों का माला उन्हें अर्पित कीजिए। अगर संभव हो तो सिंदूर का चोला उन्हें चढ़ाइए। अब आप पूछेंगे कि चोला क्या होता है। सिंदूर और चमेली का तेल या फिर सिंदूर और गाय का घी को मिक्स करें, गाढ़ा पेस्ट बनाएं और hanumanji के पूरे शरीर में लगाएं। अगर आप लेडी हैं, महिला हैं, तो उन्हें लाल फूल अर्पित करेंगी, और अगर आप पुरुष हैं तो चोला चढ़ाइए, कोई दिक्कत नहीं है। आपकी मनोकामना हाथों हाथ पूरी होगी।
क्योंकि hanumanji कलयुग के जागृत देवता हैं। जो भी आपकी समस्या है उनसे कहें, उनसे जल्दी रिजल्ट और कोई नहीं दे सकता इस युग में। लेकिन hanumanji से प्रार्थना करने के पहले एक बार आप राम जी का नाम जरूर लीजिएगा, क्योंकि अगर आपने राम जी का नाम नहीं लिया तो hanumanji पूरी कहाँ से करेंगे, आपकी कृपा कैसे बरसाएंगे आपके ऊपर। hanumanji तो भक्त हैं, भगवान तो राम जी हैं। तो भक्त को आप हनु-, पहले राम जी का नाम लें, फिर उनसे कहें कि आपकी मनोकामना को पूर्ण करेंगे
और फिर आप वापस चले आइए, पीछे मुड़कर मत देखिएगा, आपकी मनोकामना जल्द ही पूरी होगी। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ like कर subscribe जरूर कीजिएगा। हम फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।